सूर ग्रेहन पर हम बात कर रहे हैं चर्चा कर रहे हैं सूर ग्रेहन के उपर क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि यह सूर ग्रेहन काफी भयानक होने वाला है देश में जीवर में कई प्रकार के बदलावला सकता है विज्ञान का कुछ अलग मानना है जोतिश का कुछ अलग मानना सबके तर्क अलग-अलग हैं लेकिन आप सूर ग्रेंड को नगना आखों से ना देखें ऐसा कहा जा रहा है चश्मे का अस्तमाल करिए आप और ये सूर ग्रेंड साल का सबसे बड़ा सूर ग्रेंड है इसी पर आज हम बात कर रहे हैं हमारे साथ कई सारे महमान भी जुड़े ह हुए ते लगातार हम आपको पलपल की अपडेट्स भी दे रहे हैं साथ ही साथ आपको लाइफ तस्वीरे भी सूर ग्रेंड की दिखाते चले जा रहे हैं कि कब किस समय क्या हो रहा है हर एक तस्वीर आप से हम साजह कर रहे हैं हर एक तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं हमारे साथ सुनील जी जुड़े हुए हैं, सुनील जी मैं आपके पास आऊंगी जिस तरीके से ये सूर ग्रेंट जो पढ़ रहा है इसको लेकर आप और क्या कुछ जानकारी देना चाहते हैं हमें बहुत आउधानी रखना है बिल्कुल एक बहुत ही रुमान्चक दोईलफ और हम बैज्ञानकों के लिए उस्टो की घटना होती है और इस उस्टो वाली लटना पर हमें और आपको बहुत ज्ञान देना है रहते में आपको कुछ चीड़े दिखा हूं कई लोग बाइनौकुलर का इस्तेमाल करके सूर ग्रायं को देखने लगते हैं इस प्रकार की डिवाइस से सूर ग्रायं को नहीं देखना है निए उनक ज고 चाने को बता रहें वरना आपके आपके आँवो के रौष निजा सकती है कई बच्चे इस्तकार की डूर्भी लगते हैं इससे अथा-जोर की चीज़ां को देख सकती हैया लेकर हम सूर के दरान अगर हम इस से देखेंगे तो हमारी आखें डैमेज हो जाएगी इस पिकार की डिवाइस से भी नहीं बच्चों को देखना है वो मार्केट में एवलिवेल हैं तो आपकी आख खतम हो जाएगी आख खराब हो जाएगी और पूरी जिंद्धी बन के लिए अंदे हो जाएगी और ये दुर्वाद को घड़ना आपको पूरी जिंद्धी रुडाएगी इसके बाद कई लोग ऐसे भी हैं मेरे दोस्ट जिनके पास टेलिस्कोप भी है उनके पास उनको भी टेलिस्कोप से कभी भी सूर्ग रहन को डायेक्टली नहीं देखना है याद रहे कभी भी डाय तो वह बहुत सारी लाइब उनकी आंक पर गिरेगी उनकी आंख सार रह दिना अर्ता परदा डेमेज हो जाएगा इस प्रकार की तो टेलिस्कोप मार्केट में अवलेविल है इंचे नहीं देखना है सवाल उठता है कि किस प्रकार हम देखेंगे सिर्फ और सिर्फ इस तो अगलाज वाले चस्मों से देखना है और एक रिफलेक्टिंग टेलिस्कोप होती है उसके नहीं देखा जा सकता है उसमें इस प्रकार से रिफलेक्टिंग टेलिस्कोप की मदश्य हमें वाला आपको सूर्गर्ण का आनंद लेना है और या हम परती पे इसका क्रिश्वम मे के इमेज लेके भी इस अजबुत खगोली घटना का आनंद ले सकती है और याददार बना सकती है तो पुरी जब गंभीता की साथ कह रहा हूं यह एक ऐसी घटना है जिसमें तभी इंशार को वेज्ञान को उत्सो मनाना चाहिए पता नहीं कोंची नहीं फाइंडिंग मिल ज जब सूर्ग होता है तो अंधियरा ठाजाता है धाथी करता कम हो जाता है जी जब यह सारी घटना होती है तो हमारे आसपार जो पशु पक्षी होते हैं वो सोचते हैं कि साम हो कहीं है उनकी बाइलोजिकल खिलोप होती है जैसे मेरी और आपकी बाइलोजिकल खिलोप इंव अपने लोट मैं अपने तरह अपने तरह का हायर चाहर गया तरह आदा के तमार परकार की भांकिया ने लगते हैं बात कही जाती है मंत्रों चारण की मंत्र और भगवान को स्मरण की तो जो निगेटिव एनरजी है वो हमारे सरीष दूर होती है हमारे दिमाग से निगेटिव एनरजी दूर होती है लेकिन आपने एक बहुत अच्छी बात बताई है कि आप जो सूर ग्रेंड को देखें तो किन-किन चीजों का आपको इस्तमाल बिलकुल नहीं करना है वरना आपको इसका बुरा असर आपकी जीवन में भी पड़ सकता है आपकी आखों की रोशनी जा सकते सुचील जी आपका आपसे मेरे एक और सवाल है जब हम सूर ग्रेंड को देखें तो क्या कोई ऐसा समय भी है कि जिस समय में नहीं देखना चाहिए हम कभी भी देख सकते हैं या जिस समय यह सूर जो है चंद्रवा से चा वो लाकती पर आती है और यहीं ओर्जय आ चूरॅख हो मैं और आप सभी जिनना नहीं रह सकते हैं कि हमारे जितने भी यहींसब्लान के दीख हैं उन्हें होजन निumed भाइन होगा वहजन से मर आपको हमारे देखे कि अवश besti ही पुरी होंगी तो सूरज से सुखित बहु अच्छी बिलेंज हो जब पूरी रूप से सूर रहा हो तब तो विल्कुल देखें क्योंगी वो तो कि अद्वर घटना है लेकिन प्रोटेक्शन लेके देखें ये बात पढ़िए जी इस पतार से इंड़ी में रिस्क ना लें आंखों को बचाएं और विज्ञान की इस और जब आप एक्स्रेश शीट से भी सूर ग्रैन को देख लेते हैं बिल्कुल ऐसा ना करें इससे आपकी आखों की रोशनी जा सकती है तो विज्ञान की तरफ से क्या कुछ कहा गया ये सुशिल जी ने बताया विज्ञान इसको किस तरीके से देखता है ये हमने आपको ब से इसको ना देखे तो बात यहां पर साफ यही है कि नगन आखों से आप सूर ग्रैंट को ना देखे वरना आपकी रोशनी जा सकती है तो किन-किन विशेस चीजों का आपको विशेस तोर पर ध्यान रखना ये सब हमने आपको बताया है सुशिल जी हमारे साथ लगतार बन देखिए जो सूर ग्रैंट के दोरा हूं जो तिस जुकी एक अलगी विज्ञान है तो वो उनके अपना अलग धंचे केल्कुलेशन होता है बिलकुल लेकिन अब मैं उन लोगों को बताना चाहता हूं कि हर चीज में देखिए हर चीज का उत्तर विज्ञान में है तो हमें देखिए जैसे मैं लखनव में हूं या उत्तर भारत में तई ज़िए मांसून आ लिया है तो वहां पर बारिस हो रही है बातनों में सुर्ग छिपा हुआ है तो बच्चे उसका अनंद नहीं ले पा रहे हैं उसका दीदार नहीं कर पा रहे हैं तो उनके लिए में एक मौक संस्थान यह नोट कर लें उसकी वेबसाइट पर जहाएं और इसका लाइव तेली कास्थ जो लोग बारे बारिस और बादल के कारार इस अलोग के घटना ते महरूम है है तो गज़ी तो बारे सरकार के आरवश प्रेक्शर इवर विद्ध्यान संसार एवी इसका लाबर नाशा की नाशा का इस माशा का यह उट्रेकर एक वेस्टारी तरह के उसके जाकि वो लाइद देशकते हैं वो लोग भी तेलीकास्टिंग कर रहे इसका लाबर कर रहा है और समय करके एक और वेबसाइट इसका कर रही है उनके लिए वर्चुल डंसे ओनलाइन दंसे क्योंकि हमें सोचल डिस्टेंशन भी अपना भी है और हमारों उपर आज प्रकति भी दरबाद पुरू से महरबान नहीं हुए कुछ देश के हैसों में तो उनके लिए कुछ खबरी है कि वह इन वेबसाइट का उप्लोग करके इस अजबत अलोग के घटना का अदंद ले सकते हैं और इसमें कहां कहां विद्यान किती है भर्टी के तात्मान आपके आसबाद के तात्मान में दूरिंग सोलर एक में कितना परवर्तन आ रहा है इसको भी आप कर सकते हैं कि अधर्टी के तात्मान में भी कुछ न कूछ अन्तर आता है जो देखा गया है इसके अलावा थोड़ी बड़ के लिए बदो रखा जाता है जिसके का हमारी आपती आपको प्लाव को ती जो चेजिए लिदम होता है इसका हम लोग राट और दुन में अंतर तो जैसे कि सुशिल जी ने बताया कि विज्यानिक के नजरीय से आप इसका लुप्त उठा सकते हैं और अगर आप सूर ग्रेंड को नहीं देख पाएं हैं तो उन्होंने कुछ वेबसाइट्स भी बताएं आप उस पर जाकर सूर ग्रेंड को देख सकते हैं तो वहीं सुशिल जी किस तरीके से मौसम में बतलाव आने वाला है सूर ग्रेंड के बाद पर जाता है तो यह संदो पर जाता है और तो जी क्रेज़टेशन स्क्रेटर पोस्ट कम हो जाता है और इसके बगए उसके बाद जैसी शूर ग्रेंड को दो लगए एक बच्चे पशाट पश्व मिन्ट पे खतन हो जाएगा हमारे इसके कॉंटिनेंट से तो फिर सूरत अप्नी छटा दिखे लेगा पूरे भारत में और जहां पर मांसून आया हुआ है वहां बारत से होने ही है कि अचार कमई से चरवा है यह मांसून मांसून के लिए तरप्ड आये कि बारे से खुशियां आये और यह सारी जो घटना है जो हम और आप तब लोग देख रहे हैं चाहिए वह कोरेमा मामारी से लेके हो या बैक्तर गौन डिजीत हो या नहीं नहीं यह सब तो सजूंगों से होती हैं तो इस तरह दूश लेकिए यह सब कुछ वायर्स म्यूटेशन कर रहे हैं या करी देख अक्नी प्रियोग सागा में नहीं बालों से रेपन बना रहे हैं इनके लगवारी पहरी है इसमें अभी रिचर्ट हे रही है और आपने हमने सब कुछ तो बेख लिए आज इसमें हम लोग गुरी तरह से भुचल जायते हैं जिसके आदार से पॉलेंगा से लड़ाई करने हम हमें बताई है आप वही हम तो वही बात करेंगे लेकिन हां मंत्र हुआ जोतिश हुआ इसका अपना लोगदान है मांसिक सब्सक्राइब लिए मांसिक पांटी के लिए हमारे अंदर पोजितिवितिविति राने सब्सक्राइब लिए हम लगातार के लिए उसके तरफ से आपको बता रहे हैं कि आपको डरने की जरूरत नहीं है आप ऐसर खगोली घटना का आनन्द ले सकते हैं लेकिन कुछ-कुछ जरूरी चीजे भी है जो सुशील जी ने बताई है उनका वेयाद आपको खयाल रखना है वरना आप अपने आखों की रोशनी खो सकते हैं यानि कि सुशील जी हम इस खगोली घटना का आनन्द ले सकते हैं सुर्व ग्रेंड को आसानी से देख सकते हैं लेकिन कुछ-कुछ जरूरी चीजें जिनका विश्यस्तार पर ध्यान रखना है क्योंकि उसका बुरा एफ अब भूमें हुए है कि कहीं हैता है तेले आने वाला है कहीं को इस दर्वागपूर गठना होने वाहिए कि खुछ भी नहीं होना है रहा है अपने अपनी एंजाइटी का शिकार मत वहिए और मैं पुरी विश्वास के साब कर आए हूँ यह सूर्व जहर भी घटन होगा इ कि हम तब लोग बड़े अश्वास की पूब जिन्दा रहेंगे माना जाती ही कोरे में अमारी पर भी विजय पाएगी हमारे वेज्यानिक बिन्राप लगे हुए हैं हमारे चिचिस्ते कर भी फिंट-लाइन वरकर लगे हुए हैं आप मीडिय पर भी लगातार विज्वान सं काब मीडिय या या पर मजबूर में सलएने के लिए जी आपने बहुत है सारी जानकारी हमें दी हैं काफी आप में दिये कि किस प्रकार से हम क्या कुछ कर सकते हैं लेकिन इस सूर ग्रेंड को हम आसानी से देख भी सकते हैं लेकिन कुछ-कुछ जरूरी चीज है जिनका में विश्य स्वार पर ध्यान रखना है अलका जी आपका के नियूस में बहुत-बहुत स्वागत है मैं आपके पास आओंगी? इस सूर गहन्ट को लेकर जो पाच गंटे नॉमिनेट का जो पढ़ रहा है कहा जा रहा है काफी बड़ा सूर गहन है यह और लोग काफी से डर भी रहे हैं आप क्या कहेंगे इसको लेकर? यह जो सूर गहन पढ़ रहा है बेसिकली एक जैसा कि यह सुष्ली भी बता रहा है कि यह सिंपल एक खगोली घटना है जिसको हम लोग एक एक अस्ट्रोमिकल लेट कहते हैं जो होता कहा है जब अर्थ और तन के बीच में मून आता है तो यह एक सीद में आता है तो यह एक तो इस तरह से यह आपका जो तीन तरह का सोलर एकलिप्स होता है एक पूल सूर गयान होता है तो डोटल सोलर एकलिप्स होता है एक आपका होता है जिसमें इसका पार जगता है और तीसरा जो है वो आपका अनुलर एकलिप्स होता है तो यह बेसिकली अनुलर एकलिप्स है प्र ऐस्तें जो कि थोड़ा सा इसमें होता है ना कि जो कि Aert, Moon और Sun Sun के around Aert move कर रही है inımızıप्र से मुग कर रही है इसमस कि दूरी जो होती है प्रित्वी की और सन की अतुरी से घठी बनती रहा इसी तरह मुण जो है वह Θे अर्थ किछरों तरह बहुम रहा यह सिंपल एक्खगोली घटना है इसे ऐसा कोई डरने की जरूरत है इस सरह की इवेंट पिसी रहे जाए हैं तो जैसे की अलका जी ने बताया सुशील जी ने बताए कि यह खगोली है घटना है आपको इससे डरने की जरूरत नहीं लगतार हैं बीज्चान के नजरिये से लु देसको परिशाणी नहूँ और आपके रौस्टे है कि आपके पास आएंगे विज्ञान के निजरेशे से आपने सुना सुशील जी ने बताए आप जी ने बताया अपके आंगे एक कमारे शमस्त कि प्रकार सकता है. इसके साथ भी प्रभावित करेगी इसमें कोई भी दोराय नहीं हम यह निश्चित रुख से कर सकते हैं कि सूरे के बिना जिस प्रकार से हमारा जीवन शंबन होई है और सूरे गढ़न के समय चुनकि सूरे से हमारी कहीं न कहीं जीवन में आएगा तो हमारे जो पूर्व आध्यात्मिक धार्विक लोग हैं उनी बहुत ही अच्छी सचिश्चता हमको दी है कि हम इस समय एकांत वाश करें किसी भी प्रकार से इसकी चाया में आने का प्रयास न करें वो हमारे लिए ही शंदर होगा हमारे लिए भी पचाओ होगा इसमें कोई शंद्या नहीं जी तो जैसे जी दिविजीवन जी ने बताया कि जोतिश के नजरिया से वो कैसे देखते हैं दिवी जीवन जी अगर बात कीजिए साफधानी की आपने जैसे कि सुना सुषील जी ने भी कई सारी साफधानिया बताइए कि हमें किन-किन चीजों का विशेस तोर पर ध्यान रखना चाहिए अलका जी ने भी बताया कि किन-किन चीजों का विशेस तोर पर ध्यान रखना चाहिए दिवी जीवन जी आपको क्या लगता है क्या कुछ चीजों का में विशेस तोर पर ध्यान रखना चाहिए क्या कुछ नहीं कर पर हम वताव से बारा गंटे पूरों से ही हम लोग जल भोजन आधिका थ्याग कर दें। यदि वो बहुत ही व्रत हैं, अशक्त हैं, बीमार हैं तो इस काल में जल आधिका सेवन कर शक्ति हैं। अनिता जो शमार के विपती हैं, वो उनिसी दून से सारे गोजन आधि, जल आधि का थ्याग कर दें। और इसके साथ ही हम इस काल में जो है मुन्नन आधिकारियों को नहीं करें। जहां तक शम्भव हो, सौस, क्रिया का भी परिद्याग करें। और इस काल में जितना वो शक् अतना एकांत वास करें। और जैसा कि बहुत से लोगों में कुपूहल होता है सूर्यडर्शन करने का, गह belie жен करने का। अबरों थो प्राचीड लोगों ने बताया है किहाली में जोदक करके भी, हम दर्शन कर सकते हैं, तसमा लगा करके भी दर्शन कर सकते हैं।濃त। इस प्रदर्सन है कि हम दो दर्सन आपके मात्रम से जो है श्रमस्त दर्सन कर सकते हैं तो अनेक आशी शावदानिया है जिनको आप सही रख सकते हैं और जीवन के लिए ही योगी है कोई जरूरी रही कि हम इस काल में जो बताए गए जो निदेशन है अनुरूप उचका पालन न क जी बिल्कुल तो आपने जिन चीजों को बताया है उन चीजों को भी विशेज ध्यान रखना चाहिए हमारे साथ लगतार रोक्टर अलका बनी हुई है शुशिल दिर्वेदी जी बने हुए दिवी जीवन जी भी बने हुए लगतार हम चर्चा कर रहे हैं सूर ग्रेंड के जा रहे हैं यहां रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए